बच्चों, आज हम देखेंगे एनसीईआरटी class-8 की हिंदी की पूरक पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है bharat ki khoj, और इस पुस्तक को लिखा है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने। इस पुस्तक का तीसरा पाठ है जिसका शीर्षक है sindhu ghati sabhyata. इस पाठ में बहुत सारे छोटे-छोटे शीर्षक दिए गए हैं जिनसे संबंधित अभ्यास प्रश्न हम पहले ही देख चुके हैं। आज जिन शीर्षकों के अंतर्गत अभ्यास प्रश्न हम देखने जा रहे हैं वो शीर्षक हैं, पहला है buddh-katha और दूसरा है chandragupt aur chanakya maurya samarajya ki sthapana. तो आइए देखते हैं इन दो शीर्षकों के अंतर्गत किस तरह के अभ्यास प्रश्न हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर पहला होगा बहुविकल्पीय प्रश्नों के रूप में, जिसे आप क्विज भी कह सकते हैं। दूसरा है प्रश्न एवं उत्तर के रूप में। तो पहला प्रश्न है, दिए गए बहुविकल्पीय प्रश्नों के सही विकल्प पर निशान लगाइए। यहाँ पर एक प्रश्न दिया जाएगा, उससे संबंधित चार विकल्प आपके सामने होंगे, उनमें से जो सबसे सही विकल्प है उस पर आपको निशान लगाना है। इस वीडियो में जितने भी प्रश्न दिए गए हैं उनके उत्तर आपको यहीं पर मिल जाएंगे। तो आइए एक एक करके प्रश्नों को पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है, बुद्ध की संकल्पना को किन चीजों में ढालकर आकार दिया गया? विकल्प हैं क सोना, तांबा, लकड़ी, ख चांदी, सोना, लोहा, ग पत्थर, संगमरमर, कांसा, घ मिट्टी, पत्थर, शीशा। सही उत्तर है ग पत्थर, संगमरमर, कांसा। दूसरा प्रश्न है, बुद्ध जैसे भव्य आदर्श को जन्म देने वाली जाति के पास किस तरह का खजाना होगा? विकल्प हैं क समझदारी और आंतरिक शक्ति का, ख मानसिक शक्ति और हिम्मत का, ग धैर्य और परंपरा से जुड़ाव का, घ मातृशक्ति और आध्यात्मिक शक्ति का। सही उत्तर है क समझदारी और आंतरिक शक्ति का। तीसरा प्रश्न है, बुद्ध की प्रतिमा को किस फूल पर बैठा दिखाया जाता है? विकल्प हैं क सूरजमुखी, ख गुलाब, ग गेंदा, घ कमल। सही उत्तर है घ कमल। चौथा प्रश्न है, बुद्ध की आकृति किस शक्ति से भरी नजर आती है? विकल्प हैं क जीवन शक्ति से, ख मन की शक्ति से, ग मानसिक शक्ति से, घ बौद्धिक शक्ति से। सही उत्तर है क जीवन शक्ति से। पांचवा प्रश्न है, बुद्ध हमें जीने का कौन सा संदेश देते हैं? विकल्प कुछ इस तरह से हैं, क संघर्षों से ना भागने का संदेश, ख संघर्षों का मुकाबला करने का संदेश, ग जीवन में विकास और प्रगति की ओर बढ़ने का संदेश, घ उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है उपर्युक्त सभी। छठवां प्रश्न है, चाणक्य और चंद्रगुप्त किस साम्राज्य से निकाले गए थे? विकल्प हैं क गुप्त साम्राज्य से, ख कनिष्क साम्राज्य से, ग नंद साम्राज्य से, घ यूनानी साम्राज्य से। सही उत्तर है ग नंद साम्राज्य से। सातवां प्रश्न है, भारत में बौद्ध धर्म के प्रचार को किस तरह का आंदोलन माना गया? विकल्प हैं क क्षत्रिय आंदोलन, ख धार्मिक आंदोलन, ग वैचारिक आंदोलन, घ नैतिक आंदोलन। सही उत्तर है क क्षत्रिय आंदोलन। आठवां प्रश्न है, पश्चिम उत्तर प्रदेश में किसके आक्रमण से बौद्ध धर्म के विकास को आगे बढ़ने में मदद मिली? विकल्प हैं क हुणों के आक्रमण से, ख चीनी शासकों के आक्रमण से, ग सिकंदर के आक्रमण से, घ यूनानियों के आक्रमण से। सही उत्तर है ग सिकंदर के आक्रमण से। नौवां प्रश्न है, बुद्ध के चेहरे का भाव किन चीजों से परे नजर आता है? विकल्प है क वासनाओं से परे, ख लालसाओं से परे, ग संसार के तूफानों और संघर्षों से परे, घ उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है घ उपर्युक्त सभी। दसवां प्रश्न है, चाणक्य चंद्रगुप्त मौर्य के क्या थे? विकल्प हैं क संबंधी और बचपन के मित्र, ख हितैषी और शिक्षक, ग धर्मगुरु और मित्र, घ मित्र मंत्री और सलाहकार। सही उत्तर है घ मित्र मंत्री और सलाहकार। ग्यारहवां प्रश्न है, क्षत्रिय आंदोलन किन दो वर्णों के बीच संघर्ष का प्रतिनिधित्व करता था? विकल्प हैं क आम जनता और निम्न वर्ग का, ख क्षत्रिय और शूद्र वर्ग का, ग शासक और पुरोहित वर्ग का, घ ब्राह्मण और विदेशी शासकों का। सही उत्तर है ग शासक और पुरोहित वर्ग का। बारहवां प्रश्न है, किन दो विलक्षण व्यक्तियों ने सिकंदर के आक्रमण और बौद्ध धर्म के विकास का लाभ उठाते हुए परिस्थितियों को अपने अनुरूप ढाल लिया? विकल्प हैं क राजा कनिष्क और उनके महामंत्री ने, ख चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य ने, ग महाराज नंद और बिंदुसार ने, घ ब्राह्मणों और राजपुरोहितों ने। सही उत्तर है ख चंद्रगुप्त मौर्य और चाणक्य ने। तेरहवां प्रश्न है, चाणक्य की पुस्तक अर्थशास्त्र में क्या लिखा गया है? विकल्प हैं क मनोरंजक साहित्य, ख शासन के सिद्धांत और व्यवहार, ग चाणक्य की आत्मकथा, घ चंद्रगुप्त की आत्मकथा। सही उत्तर है ख शासन के सिद्धांत और व्यवहार। चौदहवां प्रश्न है, चाणक्य के अनुसार किसके अभाव में सेना बोझ बन जाती है? विकल्प हैं क उचित नेतृत्व और अनुशासन के अभाव में, ख उचित वेतन और अस्त्र शस्त्र के अभाव में, ग कड़े नियम कानून के अभाव में, घ सही प्रशिक्षण के अभाव में। सही उत्तर है क उचित नेतृत्व और अनुशासन के अभाव में। पंद्रहवां प्रश्न है, सेवानिवृत्त होने के बाद चाणक्य कैसा जीवन बिताना चाहते थे? विकल्प हैं क स्वच्छंद जीवन, ख पारिवारिक जीवन, ग ईश्वर भक्ति में लीन जीवन, घ चिंतन मनन का जीवन। सही उत्तर है घ चिंतन मनन का जीवन। सोलहवां प्रश्न है, अर्थशास्त्र में किस बात का विस्तार से वर्णन किया गया है? विकल्प हैं क चंद्रगुप्त के निर्माण कार्यों का, ख चंद्रगुप्त के नए कार्यों का, ग चंद्रगुप्त की विराट सेना का, घ चंद्रगुप्त के आंतरिक गुणों का। सही उत्तर है ग चंद्रगुप्त की विराट सेना का। सत्रहवां प्रश्न है, मगध की राजधानी क्या थी? विकल्प हैं क सिंध प्रांत, ख तक्षशिला, ग इंद्रप्रस्थ, घ पाटलिपुत्र। सही उत्तर है घ पाटलिपुत्र। अठारहवां प्रश्न है, किस नाटक में चाणक्य की तस्वीर उभरती है? विकल्प हैं क मुद्रा राक्षस नाटक में, ख मुद्राओं का राक्षस नाटक में, ग चाणक्य की नीति रीति नाटक में, घ चाणक्य एक संघर्ष नाटक में। सही उत्तर है क मुद्रा राक्षस नाटक में। उन्नीसवां प्रश्न है, chandragupt Aur chanakya तक्षशिला में किनके संपर्क में आए? विकल्प हैं क चीनियों के, ख अफगानी लोगों के, ग यूनानियों के, घ जापानियों के। सही उत्तर है ग यूनानियों के। बीसवां प्रश्न है, चाणक्य अपने सम्राट को किस तरह देखते थे? विकल्प हैं क शिष्य की तरह, ख पुत्र की तरह, ग महाराज की तरह, घ देवता की तरह। सही उत्तर है क शिष्य की तरह। इक्कीसवां प्रश्न है, यूनानियों को तक्षशिला में किसने नियुक्त किया था? विकल्प हैं क पोरस ने, ख चाणक्य ने, ग सिकंदर ने, घ चंद्रगुप्त मौर्य ने। सही उत्तर है ग सिकंदर ने। बाईसवां प्रश्न है, चाणक्य का जीवन कैसा था? विकल्प हैं क खतरों और कठिनाइयों से भरा हुआ जीवन, ख चिंता मुक्त और आजाद जीवन, ग सादा और तपस्वी जीवन, घ दुश्मनों से घिरा हुआ जीवन। सही उत्तर है ग सादा और तपस्वी जीवन। तेईसवां प्रश्न है, chandragupt Aur chanakya ने किनके विरुद्ध राष्ट्रीयता का पुराना नारा बुलंद किया? विकल्प हैं क नंद साम्राज्य के विरुद्ध, ख दुश्मन राज्यों के विरुद्ध, ग कनिष्क साम्राज्य के विरुद्ध, घ विदेशी आक्रमणकारियों के विरुद्ध। सही उत्तर है घ विदेशी आक्रमणकारियों के विरुद्ध। चौबीसवां प्रश्न है, किन बातों में चाणक्य की दिलचस्पी नहीं थी? विकल्प हैं क ऊंचे पद और शान शौकत में, ख प्रजा के सुख दुख का ध्यान रखने में, ग शासन व्यवस्था को मजबूत करने में, घ शासन को सुचारू रूप से चलाने में। सही उत्तर है क ऊंचे पद और शान शौकत में। पच्चीसवां प्रश्न है, चाणक्य को कौन से दूसरे नाम से भी जाना जाता है? विकल्प हैं क चाणक्यपति, ख महामहिम कौटिल्य, ग कौटिल्य, घ चाणक्यनाथ। सही उत्तर है ग कौटिल्य। छब्बीसवां प्रश्न है, chandragupt Aur chanakya ने किन्हें खदेड़कर तक्षशिला पर अधिकार कर लिया? विकल्प हैं क यूनानियों को, ख चीनियों को, ग कनिष्कों को, घ हुणों को। सही उत्तर है क यूनानियों को। सत्ताईसवां प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य की पूरी लिखित जानकारी कहाँ मिलती है? विकल्प हैं क चाणक्य द्वारा लिखे अर्थशास्त्र में, ख ताम्रपत्र और शिलालेखों में, ग सेल्यूकस के राजदूत मेगस्थनीज द्वारा लिखी रचना में, घ विकल्प क और ग। सही उत्तर है घ विकल्प क और ग। अट्ठाईसवां प्रश्न है, सिकंदर की मृत्यु के दो वर्षों बाद पाटलिपुत्र पर अधिकार करके किस साम्राज्य की स्थापना की गई? विकल्प हैं क मगध साम्राज्य की, ख मौर्य साम्राज्य की, ग कनिष्क साम्राज्य की, घ आर्य साम्राज्य की। सही उत्तर है ख मौर्य साम्राज्य की। उनतीसवां प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य की राजधानी क्या थी? विकल्प हैं क इलाहाबाद, ख तक्षशिला, ग पाटलिपुत्र, घ कंधार। सही उत्तर है ग पाटलिपुत्र। तीसवां प्रश्न है, अर्थशास्त्र में स्त्रियों से संबंधित किन बातों को मान्यता दी गई है? विकल्प कुछ इस तरह से हैं, क बाल विवाह और सती प्रथा को, ख स्त्री शिक्षा और बहु विवाह को, ग पति की संपत्ति में अधिकार को, घ विधवा विवाह और तलाक को। सही उत्तर है घ विधवा विवाह और तलाक को। इकतीसवां प्रश्न है, चाणक्य किस कार्य की पूर्ति के लिए हर तरीके का इस्तेमाल करते थे? विकल्प हैं क अपराधी को मृत्यु दंड देने में, ख दुश्मन को धोखा देने और पराजित करने में, ग अपने महाराज को प्रसन्न रखने में, घ अपने राज्य के किसानों से ज्यादा से ज्यादा कर वसूलने में। सही उत्तर है ख दुश्मन को धोखा देने और पराजित करने में। बत्तीसवां प्रश्न है, राज्याभिषेक के समय राजा को किस बात की शपथ लेनी पड़ती थी? विकल्प हैं क प्रजा के सुख में उसके सुख की, घ अधिक से अधिक राज्यों को जीतने की, ग राज्य के लिए अधिक से अधिक धन इकट्ठा करने की, घ अपने साम्राज्य को बढ़ाने की। सही उत्तर है क प्रजा के सुख में उसके सुख की। तैंतीसवां प्रश्न है, राजा द्वारा अनीति करने पर प्रजा को क्या अधिकार दिए गए थे? विकल्प हैं क राजा को हटाकर दूसरे को राजा बनाना, ख राजा को फांसी पर लटकाना, ग राजा को देश से निकाल देना, घ राजा को लगान न देना। सही उत्तर है क राजा को हटाकर दूसरे को राजा बनाना। चौंतीसवां प्रश्न है, राजा द्वारा लिए गए शपथ में किस तरह के कार्य राजा की मर्जी के मोहताज नहीं थे? विकल्प हैं क युद्ध संबंधी कार्य, ख शासन चलाने संबंधी कार्य, ग सार्वजनिक कार्य, घ अपना उत्तराधिकारी चुनने संबंधी कार्य। सही उत्तर है ग सार्वजनिक कार्य। पैंतीसवां प्रश्न है, चाणक्य में कौन-कौन से गुण थे? विकल्प कुछ इस तरह से हैं, क साहसी और षड्यंत्री, ख अभिमानी और प्रतिशोधी, ग लक्ष्य पर अटल रहने वाला, घ उपर्युक्त सभी। सही उत्तर है घ उपर्युक्त सभी। तो बच्चों यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्न और उत्तर खत्म होते हैं। आइए देखते हैं इन शीर्षकों से संबंधित कुछ प्रश्न और उत्तर। पहला प्रश्न है, बुद्ध की प्रतिमा को देखने पर उनके चेहरे पर किस तरह के भाव नजर आते हैं? उत्तर है, कलाकारों ने बुद्ध के स्वरूप को पत्थर, संगमरमर और कांसे में ढालकर सुंदर प्रतिमा का रूप दिया है। कमल के फूल के ऊपर शांत भाव से बैठे हुए बुद्ध के चेहरे में कई तरह के भाव नजर आते हैं। ध्यान से देखने पर वे शांत और धीर, वासनाओं और लालसाओं से परे तथा इस संसार के तूफानों और संघर्षों से बहुत दूर नजर आते हैं। उनकी पूरी आकृति जीवन शक्ति से भरी हुई जान पड़ती है। किसी भी साधारण मनुष्य के लिए इस स्थिति को पाना असंभव ही है। दूसरा प्रश्न है, बुद्ध द्वारा हमें क्या संदेश दिया गया है? उत्तर है, बुद्ध ने हमें यह संदेश दिया है कि हमें जीवन के संघर्षों से भागना नहीं चाहिए। किसी भी कठिनाई का सामना शांत दृष्टि से करना चाहिए। हमेशा जीवन में विकास और प्रगति की ओर बढ़ते हुए आने वाले अवसरों का लाभ उठाना चाहिए। तीसरा प्रश्न है, maurya samarajya ki sthapana किसने और कैसे की थी? उत्तर है, चंद्रगुप्त मौर्य और उनके मित्र, मंत्री और सलाहकार चाणक्य को किसी कारणवश नंद साम्राज्य से अपमानित करके निकाल दिया गया था। वहां से निकाले जाने के बाद यह दोनों तक्षशिला चले गए, जहां ये यूनानियों के संपर्क में आए। सिकंदर ने यूनानियों को वहां नियुक्त किया था। धीरे धीरे chandragupt aur chanakya ने लोगों के मन में राष्ट्रीयता की भावना जागृत की और उन्हें विदेशी आक्रमणकारियों के विरुद्ध भड़काया। दोनों ने मिलकर लोगों को एकजुट करके सेना का गठन किया और यूनानियों पर आक्रमण करके उन्हें तक्षशिला से खदेड़ दिया और दो वर्षों में ही नंद साम्राज्य को हटाकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना कर दी। चौथा प्रश्न है, राज्याभिषेक के समय राजा को क्या शपथ लेनी पड़ती थी तथा प्रजा के क्या अधिकार थे? उत्तर है, राज्याभिषेक के समय राजा को यह शपथ लेनी पड़ती थी कि राजा सदा जनता की इच्छा के अनुसार और लोक हित के लिए ही कार्य करेगा। उसका सुख प्रजा के सुख में ही निहित होगा। राज्य में किए जाने वाले सार्वजनिक कार्य राजा की मर्जी के बगैर भी किए जा सकेंगे। निजी स्वार्थों से दूर रहकर वह केवल प्रजा हित के लिए ही कार्य करेगा। प्रजा को यह अधिकार दिया गया था कि यदि कोई राजा अपने कर्तव्यों का पालन ठीक से ना करे या अनीति करे तो प्रजा उसे हटाकर किसी योग्य व्यक्ति को वहां का राजा बना सकेगी। तो इस तरह से यहाँ पर प्रश्न और उत्तर भी खत्म होते हैं। तो बच्चों, आशा है हिंदी की पूरक पाठ्य पुस्तक bharat ki khoj के तीसरे पाठ के अंतर्गत दिए गए दो शीर्षक buddh-katha और chandragupt aur chanakya maurya samarajya ki sthapana से संबंधित अभ्यास प्रश्नों को करने के बाद आप सब इस पाठ को और भलीभांति समझ पाएंगे। एनसीईआरटी की पूरक पाठ्य पुस्तक के अन्य पाठों से संबंधित अभ्यास प्रश्न भी हम आगे अवश्य पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you.